एक सवाल जो बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है स्पेशली Chelsea के राइवल फैन से, कि क्या Chelsea ffp रेगुलेशंस के विद इन ऑपरेट कर रहा है, Chelsea इतनी ज्यादा स्पेंडिंग कर रहे हैं, क्या ये इवन अलाउड है, क्या लीगल तरीके से Chelsea इतना स्पेंड कर पा रही है? बिकॉज Chelsea के पास कोई शर्ट स्पॉन्सर नहीं है, Chelsea के पास चैंपियंस लीग फुटबॉल नहीं है, नए ओनर आए हैं, सिर्फ माइंडलेसली स्पेंड किए जा रहे हैं। तो क्या सही में कोई प्लान है स्पेंडिंग के पीछे, या Chelsea एक्चुअली में माइंडलेसली स्पेंड किए जा रही है और यहां पर ffp को तोड़ने का एक खतरा मंडरा रहा है Chelsea पे? तो उसकी आज बात करेंगे, डिटेल में मैं समझाने वाला हूं कि क्या ये पूरा चक्कर चल रहा है। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज डू मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो, और घंटे को दबाना मत भूलिएगा अगर आपको कोई भी वीडियो मिस नहीं करना है। आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलेंगे if you press that bell icon. तो चलिए वीडियो में अब आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो सवाल पूछा जा रहा है कि क्या Chelsea ffp को वायलेट कर रही है, क्या Chelsea ffp को तोड़ रही है। तो ffp है क्या, पहले आपको ffp को समझना पड़ेगा। तो ffp में ज्यादा मैं डिटेल में ही जाऊंगा, इसमें मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, लिंक जो है आपके स्क्रीन पे यहाँ कहीं फ्लैश हो रहा होगा, प्लीज उसको देखिए। बट मैं एक मोटा मोटी आपको समझा देता हूं कि तीन साल के अंतराल में आपका एक प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट बनता है, कितना आपने कमाया, कितना आपने खर्च किया, उसमें आपके सारे खर्चे आ जाते हैं और जो रेवेन्यू है वो भी आपका देखा जाता है, उसमें सब आ जाता है, आपकी टिकट सेल्स, आपकी प्लेयर सेल्स। तो वो जो डिफरेंस है वो 60 मिलियन से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो लॉसेस जो हैं आपके 60 मिलियन तक आप इनकर कर सकते हैं, उसके ऊपर अगर आपका जाता है लॉस तो आप ffp को ब्रीच करते हैं। अब मैन सिटी के केस में क्या था, मैन सिटी लॉसेस इनकर नहीं कर रही थी, मैन सिटी रेवेन्यू जनरेट कर रही थी, लेकिन जो रेवेन्यू का सोर्स वो दिखा रहे थे वो सही नहीं था। उन्होंने ये दिखाया था कि हमको जैसे इस एक्स कंपनी से पैसा आ रहा है, लेकिन वो निकला कि वो एक शेल कंपनी थी, उसकी पुष्टि नहीं हो पाई कि ये actually genuine source of revenue था, जेन्युइन सोर्स ऑफ इनकम था। तो वहां पर जो है उनके रेगुलेशंस की बात चल रही थी कि यहाँ पे शायद उन्होंने ब्रीच किया, लेकिन उसकी भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है तो उसमें मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगा। बट मोटा मोटी जो ffp का ब्रीच होता है वो इसलिए होता है क्योंकि आप ये जो तीन साल का पीरियड है इसमें अगर आप 60 मिलियन से ज्यादा का लॉस इनकर कर लेते हैं तो आप जो है ब्रीच कर देते हैं ffp को। और इसके बारे में आपको डिटेल में जाना है तो आप वो वीडियो जरूर चेक कीजिएगा। तो टॉड बोली ने जब से टेक ओवर किया है Chelsea को तो लगभग एक बिलियन पाउंड्स के आसपास की स्पेंडिंग हो चुकी है। 600 मिलियन पिछले साल हो गई थी और अभी तीन सौ साढ़े तीन सौ मिलियन के आसपास हो चुकी है। रोमियो लाविया की साइनिंग का मतलब है कि 300 मिलियन का जो आंकड़ा है वो पार हो जाएगा इस सीजन भी। तो एक बिलियन की लगभग आपने तीन ट्रांसफर विंडो में स्पेंडिंग कर दी है, कैसे पॉसिबल है ये? इसकी शुरुआत होती है जब रोमन अब्रामोविच ने Chelsea को बेचा था टॉड बोली को। तो जो Chelsea की डील हुई थी रोमन अब्रामोविच और टॉड बोली के कंसोर्टियम में, वो हुई थी लगभग 4.25 बिलियन पाउंड्स की। और रोमन अब्रामोविच ने ये अश्योरेंस ली थी, ये कंडीशन रखी थी कि जो भी Chelsea को टेक ओवर करता है, जो भी Chelsea का नया ओनर बनता है, वो अगले कुछ सालों में 1.75 बिलियन पाउंड्स की इन्वेस्टमेंट करेगा क्लब में और अगले 10 साल तक किसी भी तरीके के डिविडेंड्स क्लब से एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकता है वो ओनर। और जब रोमन अब्रामोविच ने Chelsea को बेचा तो जो भी डेट था Chelsea पे जो रोमन अब्रामोविच को पे करना था 1.5 बिलियन पाउंड्स के आसपास था वो, वो पूरा का पूरा डेट राइट ऑफ कर दिया रोमन अब्रामोविच ने। और उन्होंने मेक श्योर किया कि क्लब जो है अगर नई ओनरशिप के हाथ में जाता है तो फाइनेंशियली किसी भी लायबिलिटी से मुक्त होके जाए और एक बहुत अच्छी हालत में वो क्लब को छोड़ के गए। तो इस तरीके से Chelsea पे कोई डेट नहीं था, कोई फाइनेंशियल लाइबिलिटी नहीं थी जब टॉड बोली ने टेक ओवर किया था। और ffp पे मैंने क्या कहा आपको शुरू में, ffp को लागू ही इसलिए किया गया था कि क्लब्स जो है माइंडलेस स्पेंडिंग ना करें, डेट में ना चले जाएं, क्योंकि बहुत बार ऐसा हो चुका था पास्ट में कि क्लब्स बिना किसी कॉन्सिक्वेंस के स्पेंड किए जा रहे थे, रेवेन्यू क्लब में आ नहीं रहा था और अल्टीमेटली क्लब या तो एडमिनिस्ट्रेशन में चले जा रहे थे या इतना ज़्यादा डेट हो जाता था उन पे कि उनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती थी। Case in point Portsmouth, Portsmouth ने जैसे मिड टू थाउजेंड्स में बहुत ज़्यादा खर्चा किया, रेवेन्यू कुछ कमाया नहीं और आज की तारीख में उस क्लब की हालत बहुत ज़्यादा खराब है। तो इन चीज़ों को रोकने के लिए ffp को लागू किया गया था। तो डेट वाला जो एंगल था Chelsea का वो बिल्कुल सेफ था जब टॉड बोली ने टेक ओवर किया। अब आते हैं कि Chelsea कैसे इतना ज्यादा पे कर पा रही है। तो जो सबसे बड़ा हथियार है Chelsea के पास इस समय और जो लूप होल ढूंढा टॉड बोली ने वो ये था कि बड़े-बड़े आप कॉन्ट्रैक्ट्स दीजिए प्लेयर्स को, जिससे जो उनकी ट्रांसफर फी है that could be spread across जितना लेंथ है कॉन्ट्रैक्ट का। इस चीज को कहा जाता है एमोर्टाइजेशन। तो एमोर्टाइजेशन में प्लेयर की वैल्यू कैसे काउंट होती है कि जो भी प्लेयर है आपने जितने में भी उसको खरीदा है डिवाइड कर दीजिए उसको by the length of the contract. तो Chelsea जैसे इतने लंबे लंबे कॉन्ट्रैक्ट दे रही है, तो मान लीजिए आपने 80 मिलियन का एक प्लेयर खरीदा है और उसको 8 साल का कॉन्ट्रैक्ट दिया है, तो 80 डिवाइडेड बाय 8, 80 डिवाइडेड बाय 8, 10 मिलियन आता है। अब इस 10 मिलियन में आप उसके वेजेस और जोड़ दीजिए पर ईयर के हिसाब से, तो मान लीजिए 5 मिलियन आप उसको वेज दे रहे हैं एक साल का, तो 10 मिलियन उसकी ट्रांसफर फी, 5 मिलियन उसका वेज, तो 15 मिलियन आपको प्लेयर की कॉस्ट पड़ गई। तो इस तरीके से Chelsea ने जितने भी प्लेयर्स खरीदे हैं और जो भी उनको वेज दिया है उसको एमोर्टाइज किया है over a long period of time. तो ये तो एमोर्टाइजेशन है जो मैंने ffp वाले वीडियो में भी एक्सप्लेन किया था और किस तरीके से Chelsea को ये मदद कर रहा है प्लेयर सेल्स के साथ। प्लेयर सेल्स को भी अब यहां पर हमको अकाउंट में लेना होगा। तो अगर हम इस विंडो की बात करें, एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं हम काय हैवर्ट्स का। काय हैवर्ट्स की अकाउंटिंग कैसे काम करती है, तो काय हैवर्ट्स को Chelsea ने खरीदा था 62.5 मिलियन पाउंड्स में, तो 62.5 डिवाइडेड बाय 5 आता है आपका 12.5 मिलियन। अब हैवर्ट्स की जो सैलरी थी वो थी 7.5 मिलियन पाउंड्स एक साल की, तो 12.5 प्लस 7.5 हो जाता है 20 मिलियन पाउंड। तो 20 मिलियन पर ईयर के हिसाब से अब 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट था हैवर्ट्स का, तो हैवर्ट्स की कीमत अगर वो पूरा अपना 5 साल का कॉन्ट्रैक्ट यहां पर सी आउट करते तो वो होती 100 मिलियन। तो यहां पर 3 सीजन हैवर्ट्स Chelsea के लिए खेले, तो यहां हैवर्ट्स की 20 मिलियन पर ईयर के हिसाब से टोटल कॉस्ट 3 साल की Chelsea को पड़ती है 60 मिलियन। तो हैवर्ट्स की बुक वैल्यू रही 40 मिलियन, यानी 40 मिलियन का प्लेयर अभी भी हमारे पास बचा था। आर्सेनल ने पे किए 67.5 मिलियन पाउंड्स, मतलब एड ऑन्स मिला के बता रहा हूं मैं, तो आर्सेनल ने 67.5 मिलियन पाउंड्स पे किए, इसमें से आप बुक वैल्यू माइनस कर दीजिए 40 मिलियन, तो 27 मिलियन का सीधा सीधा बुक्ड प्रॉफिट है जो हमको हैवर्ट्स के लिए मिला है। तो इस तरीके से ये पूरी जो अकाउंटिंग है वो काम करती है। वापस से बताता हूं मैं, ट्रांसफर फी लीजिए, उसको लेंथ से डिवाइड कर दीजिए जितना भी कॉन्ट्रैक्ट आपने दिया है, उसमें प्लेयर का वेज ऐड कर दीजिए, फिर वो जो नंबर आता है उसको मल्टीप्लाई कर दीजिए जितना आपने उसको कॉन्ट्रैक्ट दिया है, वो आपके टोटल वैल्यू हो गई प्लेयर की। जितने साल वो प्लेयर खेल लिया उतने साल को उस वैल्यू से डिवाइड कर दीजिए, वो आपकी आ जाएगी बुक वैल्यू उस प्लेयर की, और जो आपको ट्रांसफर फी मिल रही है उस प्लेयर के लिए उसमें से उस बुक वैल्यू को माइनस कर दीजिए, तो आपका प्रॉफिट या लॉस आपके सामने आ जाएगा उस प्लेयर की सेल पे। ये जो है पूरा माजरा है कि किस तरीके से एक प्लेयर के ट्रांसफर की अकाउंटिंग काम करती है। अब यहां पर एक और जो चीज आपको देखनी पड़ेगी वो होगी अकेडमी प्लेयर्स की सेल्स। अब जैसे मेसन माउंट की हम बात करते हैं, मेसन माउंट को मैनचेस्टर यूनाइटेड ने खरीदा है 55 मिलियन पाउंड्स में। मेसन माउंट में क्या है, ट्रांसफर फी तो कोई लगी नहीं है, तो सिर्फ वेज वाला जो कंपोनेंट है वो माइनस होगा। उसके अलावा जितना भी पैसा मिलता है Chelsea को मैनचेस्टर यूनाइटेड से, वो पूरा का पूरा प्रॉफिट है जो आप ffp में दिखाएंगे। तो इस तरीके से जो है एमोर्टाइजेशन और प्लेयर की अकाउंटिंग और जो ट्रांसफर है वो काम करती है, और इस वजह से Chelsea जो है वो इतना ज्यादा पैसा खर्च कर पा रही है। तो अगर हम पिछले सीजन की बात करें तो वहां पर Chelsea ने 600 मिलियन पाउंड्स खर्च करे थे और लगभग 65 मिलियन पाउंड्स के ही प्लेयर सेल हुए थे, तो 535 मिलियन का नेट स्पेंड था और 8-8 साल के एवरेज कॉन्ट्रैक्ट दिए थे सब प्लेयर्स को। तो अगर 535 को 8 से डिवाइड करें तो लगभग 135 मिलियन पाउंड आता है। तो 135 मिलियन पाउंड जो है सिर्फ उतना ही शो होगा ffp की अकाउंटिंग में अगर हम लास्ट फाइनेंशियल ईयर को लेंगे। यही कारण है कि Chelsea को जितना प्लेयर खरीदना जरूरी था उससे ज्यादा जरूरी था प्लेयर्स को सेल करना। तो अगर आप इस बार प्लेयर सेल्स पे नजर डालेंगे तो Chelsea ने लगभग 250 मिलियन पाउंड्स के आसपास जो है वो जनरेट किया है प्लेयर सेल से। प्लस इसमें अगर आप Lukaku, Chalobah, Gallagher, Maatsen, Lewis Hall की अभी बातें चल रही हैं, 28 मिलियन में उनको न्यूकासल को बेचा जाता है। अगर इन प्लेयर्स को भी Chelsea बेचती है तो ये जो नेट स्पेंड है ये और कम हो जाएगा और जो प्लेयर सेल से प्रॉफिट है वो और ज्यादा हो जाएगा। तो अगर आप इस विंडो की स्पेंडिंग देखें तो लगभग 350 मिलियन के आसपास का स्पेंड हुआ है। पांच साल का एवरेज कॉन्ट्रैक्ट दिया है, क्योंकि अब जो एमोर्टाइजेशन वाला रूल है वो चेंज हो गया है। नेक्स्ट सीजन से जो है वो आठ साल का आप कॉन्ट्रैक्ट नहीं दे सकते, सिर्फ पांच साल के पीरियड में ही जो है वो एमोर्टाइजेशन आपका काउंट होगा। लूप होल जो है वो क्लोज कर दिया है दोनों यूएफा और प्रीमियर लीग ने। आप कॉन्ट्रैक्ट लंबी लेंथ का दे सकते हैं, आप आठ साल का कॉन्ट्रैक्ट दे सकते हैं, लेकिन जो एमोर्टाइजेशन है, जो ट्रांसफर फी है वो पांच साल में ही स्प्रेड आउट होगी। तो इस विंडो की अगर मैं बात करूं, ये जो अभी करंट समर विंडो चल रही है उसमें लगभग साढ़े तीन सौ मिलियन Chelsea खर्च कर चुकी है। अगर हम रोमियो लाविया को भी उसमें इंक्लूड कर दें, पांच साल का कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो सत्तर मिलियन की एमोर्टाइज्ड वैल्यू आ जाती है ट्रांसफर विंडो की, और उसके बाद ढाई सौ मिलियन लगभग हमने सेल से जनरेट कर लिया है। तो सत्तर माइनस ढाई सौ लगभग हंड्रेड एंड एट्टी मिलियन हम अभी प्रॉफिट में हैं, क्योंकि जो प्लेयर सेल्स होती हैं वो स्प्रेड नहीं होती, वो एक साथ आपके अकाउंट में शो होती हैं कि आपने इस विंडो में कितना ज्यादा आपने प्लेयर्स को बेचा है। तो वो जो आपके रेवेन्यू आता है प्लेयर सेल्स के रूप में वो आपकी एमोर्टाइज्ड वैल्यू के अगेंस्ट में तुरंत एडजस्ट हो जाता है। तो यहां पर प्लेयर सेल्स हो गई ढाई सौ मिलियन की और प्लेयर जो खरीदे हैं एमोर्टाइजेशन की वजह से वो रिफ्लेक्ट होंगे सिर्फ सत्तर मिलियन के। तो Chelsea अभी एक सौ अस्सी मिलियन क्रेडिट में है। और इसमें अगर आप सत्तर मिलियन और माइनस कर दें जो हमने पिछले सीजन का अगर आप लॉस एक तरीके से कह सकते हैं इनकर किया है, क्योंकि प्लेयर्स खरीदे बहुत ज़्यादा थे लेकिन सेल कुछ नहीं किया था। तो लास्ट विंडो और इस विंडो का मिला के Chelsea अभी भी 110 मिलियन पाउंड्स क्रेडिट में है और इसीलिए Chelsea इतना ज़्यादा पैसा खर्च कर सकती है अभी भी। इसके अलावा अगर हम पिछले 10 साल की बात करें तो लगभग एक बिलियन पाउंड से ज़्यादा रेस किया है Chelsea ने प्लेयर सेल्स में। तो ऐसा नहीं है कि Chelsea सिर्फ खरीदती भी है, हिस्टोरिकली Chelsea एक सेलिंग क्लब भी रहा है जहां पे Chelsea ने अच्छा रेवेन्यू जनरेट किया है प्लेयर सेल्स से पिछले 10 सीजन्स में, और उसकी वजह से भी Chelsea की रिलेटिवली फाइनेंशियल कंडीशन ठीक रही है। तो ये पूरी मैथमेटिक्स है, ये पूरी गणित है, ये पूरी कहानी है कि किस तरीके से एमोर्टाइजेशन काम करता है, किस तरीके से Chelsea इतना ज्यादा पैसा खर्च कर रही है, कैसे Chelsea प्लेयर्स को खरीद पा रही है और क्यों chelsea ffp को ब्रीच नहीं करेगी। लेकिन क्या ये सस्टेनेबल है, क्या ये एक लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी है, उस पर एक बार नजर डालते हैं। तो ये जो है एक बहुत बड़ा गैम्बल लिया है। तो ये गैम्बल इसलिए लिया है ओनर्स ने क्योंकि अगर आप अच्छे प्लेयर साइन करते हैं तो आपकी परफॉर्मेंस के जो चांसेस हैं वो बेहतर होते हैं लीग में। यहां पर Chelsea क्योंकि अब ट्वेल्थ फिनिश नहीं करेगी इस सीजन, इसका मैं एब्सोल्युटली श्योर हूं, तो रेवेन्यू बढ़ता है। चैंपियंस लीग अगर आप क्वालिफाई करते हैं तो आपको और ज़्यादा रेवेन्यू मिलता है। शर्ट स्पॉन्सर अभी Chelsea के पास नहीं है, वो आएगा तो और ज़्यादा रेवेन्यू मिलेगा। तो अभी तो आपने इस सीजन और नेक्स्ट सीजन का भी इनफैक्ट आपने जो ffp का रेगुलेशन है वो कवर कर लिया है प्लेयर सेल से, लेकिन उसके बाद आपको तीन चार तरीके से अपना रेवेन्यू बढ़ाना पड़ेगा। पहला तरीका यह है प्लेयर सेल्स, प्लेयर आपको और बेचने पड़ेंगे, आप और बेच सकते हैं प्लेयर अगर आपको लगता है कि कुछ प्लेयर सरप्लस में, जैसे कुकुरेया की बात चल रही है, गैलेगर की अभी बात चल रही है, स्ट्रेट प्रॉफिट हो जाता है, चालोबा, लुइस हॉल ऑब्वियसली लग रहा है कि अब जा रहे हैं न्यूकासल, हडसन ओडोई की बात हो रही है। ये प्लेयर्स अगर और जाते हैं तो और आपकी जो नेट स्पेंड है वो बेहतर होती है, आप पॉजिटिव में जाते हैं। दूसरा है चैंपियंस लीग क्वालिफिकेशन, जिससे आपको बेहतर टीवी राइट्स की वैल्यू मिलेगी, आपको बेहतर रेवेन्यू अर्न होगा और आप जितना ऊपर फिनिश करते हैं प्रीमियर लीग से उतनी आपकी कमाई ज़्यादा होती है। तीसरी, बेटर कमर्शियल डील्स। अभी आपके पास स्लीव स्पॉन्सर नहीं है, अभी आपके पास शर्ट के आगे का स्पॉन्सर नहीं है, वो जब आएगा तो ऑब्वियसली और आपकी जो हालत है वो बेटर होगी और आपके पास जो फाइनेंसेस है वो बेटर होंगे और आपके पास पैसा आएगा सिस्टम में, जिससे आप ffp और ज़्यादा अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हैं। और चौथी चीज़ यह है कि Chelsea का जो प्लान चल रहा है नया स्टेडियम बनाने का, एक बड़ा और एक बेहतर स्टेडियम बनेगा स्टैमफोर्ड ब्रिज की जगह पे ही अभी जहां पे वो स्टेडियम है, उसके लिए Chelsea ने अलग से 800 मिलियन पाउंड्स एलोकेट किए हुए हैं और जो स्टेडियम का जो रीडेवलपमेंट होता है वो ffp में काउंट नहीं होता है। तो ये एक लीवे है जो ffp देता है। जैसे स्पर्स ने अपना थोड़े टाइम पहले एक स्टेडियम बनाया था, नया जो स्टेडियम बनाया है वो ffp में उनका काउंट नहीं होता है। तो अगर आप स्टेडियम बनाते हैं वो अकाउंट नहीं होता है इसमें। तो अभी Chelsea की कैपेसिटी मान लीजिए बयालीस हजार के आसपास है, तो पचपन से साठ हजार का अगर आप स्टेडियम बना देते हैं कैपेसिटी का तो और ज़्यादा आपके पास रेवेन्यू आएगा, टिकट सेल्स, कमर्शियल डील्स जो होंगी और आपको बेहतर मिलेंगी और उससे ज़्यादा सिस्टम में पैसा आता है। तो ये सारी चीज़ें जो है Chelsea को ध्यान में रखनी है। तो अभी दो से तीन सीजन के लिए तो Chelsea ठीक है, ffp की कोई मार नहीं पड़ेगी, लेकिन यहां पर अब Chelsea के लिए चैंपियंस लीग में क्वालिफाई करना और लीग में टॉप पोजीशंस पे फिनिश करना बहुत ज्यादा जरूरी हो गया है रेवेन्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहां पर क्या है कि Chelsea ने प्लेयर्स तो खरीदे ही हैं, प्लस इस तरीके से ffp को जो है सरकम नेविगेट किया है कि यहां पे ब्रीच नहीं होता किसी भी तरीके का। और एक जो चीज है कि क्योंकि हम पर बैन लग गया था, हम पर सैंक्शंस लग गए थे उस समय जब क्लब बिक रहा था और रशिया यूक्रेन वॉर का बिल्कुल जब शुरुआत हुई थी, और उस समय क्या हुआ था कि हमारे अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए थे, मेगा स्टोर बंद कर दिया गया था, टिकट्स नहीं हम सेल कर पा रहे थे, तो उससे जो लॉस हुआ था वो भी ffp ने अकाउंट में लिया और थोड़ा सा Chelsea को लीवे ज्यादा दिया है compare to some other clubs. तो इन सब चीजों का इस्तेमाल करके Chelsea इतने सारे प्लेयर साइन कर पा रही है, इतना ज्यादा पैसा खर्च कर पा रही है और अपनी टीम को और ज्यादा मजबूत बना पा रही है, और ffp भी यहां पर ब्रीच नहीं हो रहा है। तो यहां पर देखिए एक बात आपको जाननी पड़ेगी कि टॉड बोली जो है एक मल्टी बिलियनियर आदमी है, और कोई बेवकूफ आदमी जिसको तरीका नहीं पता या जिसको पता नहीं कि कैसे प्रॉफिट एंड लॉस के स्टेटमेंट्स काम करते हैं, किस तरीके से जो फाइनेंशियल्स हैं उनको ऑपरेट किया जाता है, लूप होल्स निकाले जाते हैं। आपको लगता है कि बिना किसी नॉलेज के, बिना किसी प्लान के वो इतना सब कुछ खर्चा कर सकते हैं कि भाई खर्च दो, खर्च दो, खर्च दो। भाई हर चीज़ के पीछे एक प्लान होता है, हर चीज़ के पीछे एक रिस्क होता है। ये रिस्क लिया है Chelsea ने डेफिनेटली, बट अगर अगले 2 से 3 साल में Chelsea एक प्रीमियर लीग जीत जाती है, चैंपियंस लीग में रेगुलर हो जाती है Chelsea, तो ये जो रिस्क है दैट वुड कम ऑफ, और ये रिस्क लेना सही साबित हो जाएगा बिकॉज Chelsea जो है वो ffp के दायरे में रहेगी, कमर्शियल्स जो है Chelsea के फिर से स्ट्रांग हो जाएंगे और फाइनेंशियली Chelsea वापस स्टेबल हो जाएगी। तो एकमात्र जो चीज Chelsea को रोक सकती है, Chelsea को बर्बाद कर सकती है ffp के दायरे में, वो है कि Chelsea फिर से जो है एक खराब सीजन से गुजरे और बॉटम हाफ में फिनिश करे। अगर Chelsea कंसिस्टेंटली बॉटम हाफ में फिनिश करेगी तो वहां पर Chelsea को प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन जिस तरीके की Chelsea ने टीम बना दी है, जो हमको पहले मैच में देखने को मिला लिवरपूल के अगेंस्ट, मॉरिसियो पोचेटिनो जिस तरीके के मैनेजर हैं और जो साइनिंग्स करी हैं Chelsea ने, आई थिंक हमको लगता है कि ये रिस्क जो है ये वर्थ होगा लेना और Chelsea आपको अच्छा परफॉर्म करती हुई दिखेगी फ्यूचर में, एंड हेंस कमर्शियली भी Chelsea बेहतर पोजीशन में आ जाएगी। तो ये था वीडियो आज का, और इस तरीके से जो है ffp काम करता है, इस तरीके से Chelsea इतना ज्यादा पैसा खर्च कर रही है। तो अगर आप एक Chelsea फैन हैं और आपको कोई राइवल फैंस आके इतना ज्यादा सुना रहे हैं तो उनसे प्लीज ये वीडियो शेयर कीजिए, और अगर आप राइवल फैंस हैं तो प्लीज ये वीडियो देखिए। और
आप आप लोग आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है।
तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और जितने भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। और मुझे पता है बहुत सारी यहाँ पे सवाल उठ रहे थे कि स्पॉन्सर नहीं है, चैंपियंस लीग नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तुम कैसा इतना पैसा खर्च कर रहे हो। इस वीडियो से जो है आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जब तक ध्यान रखिए अपना, take care and up the Chels, don't forget to keep the blue flag flying.